नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे मंगल खाना नंबर चार की। तो जब मंगल खाना नंबर चार में आते हैं तो क्या प्रभाव होता है, कैसा फल देते हैं, ये डिस्कस करेंगे लाल किताब 1941 से।
वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। Thank you so much.
जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक Kundli है जिसमें मंगल यानी कि मार्स खाना नंबर चार में है। तो लाल किताब 1941 में क्या बताया गया है मंगल खाना नंबर चार के बारे में, वो जानकारी हासिल करने की कोशिश करेंगे। तो देखते हैं नेक्स्ट लाइंस, पंक्तियों में क्या लिखा है पंडित जी ने। दोस्तों ये हैं हेडिंग्स, टाइटल्स, बोर्ड लाइन, आशियाँ, सिग्निफिकेटर, कारका, जो मर्जी कह लें। तो पंडित जी ने यहाँ पर राशिफल का Chandra का उपाय मददगार होगा या मृगशाला होवे, तलवार, ढेक का दरख्त, घंडी व धुन धुन्नी के दरमियान की बीमारियाँ। तो ये सारी बातों को हम अगले वीडियो में डिस्कस करते हैं। हमारा एक अलग से वीडियो आता है जो आपको पता है, तो उसमें हम इसको डिस्कस करेंगे। और सीधा चलते हैं पंक्तियों पर, लाइंस पर क्या कहती हैं वो। तो पंडित जी लिखते हैं लाल किताब 1941 में चौथे मंगल मंगलिक होगा, जला देवे वो समंदर को, ठंडा उस्तम ही वो होगा, आठ तीजे जब Chandra हो। क्या बात है, मंगल चार जला देवे वो समंदर को, ऐसी आग जो कि हानिकारक है। तो दोस्तों जैसे कि लाल किताब में बताया है कि मंगल दो पार्ट्स बताए हैं, मंगल नेक और मंगल बद। तो जो मंगलिक है वो मंगल बद का ही एक अंश है, एक हिस्सा है। यानी कि ऐसे जातक का मंगल बद होगा, मंगल बद ना हुआ तो कम से कम मंगलिक पक्का ही है ऐसा जातक। तो ऊपर पंडित जी ने लिखा है राशिफल का, अगर पिछला पेज हमने देखा होगा तो ऐसे जातक जो होते हैं उनके सीने में एक आग जली होती है जो उनके खुद के लिए भी हानिकारक होती है और दूसरों के लिए भी हानिकारक होती है। दोस्तों मंगल एक आग है, एक शक्ति है, ऊर्जा है, या मंगल सेनापति है, एक फाइटर है। और ये सारी चीज़ें अगर जिनका काम हम भलाई के लिए करते हैं, वो एक आग को अगर रोटी पकाने तक सीमित रखा जाए तो ठीक है, अगर बेकाबू हो जाए तो वो घर जला देती है। यहाँ पर बैठे मंगल की चौथी दृष्टि खाना नंबर सात पर जाती है, जो इसके परिवार के लिए, यानी कि इसके सेवन्थ House स्पाउस का, उसके लिए हानिकारक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मंगल खुद बैठकर अच्छा फील नहीं करता, अनकंफर्टेबल फील करता है। अब मंगल खाना नंबर चार में अनकंफर्टेबल क्यों फील करता है, जबकि चौथा घर तो चंद्रमा का है और चंद्रमा के साथ मंगल की कोई खास शत्रुता होनी नहीं चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर बैठा मंगल, जैसा कि मैंने बताया मंगल के गुण स्वभाव क्या है, एक तो आग, चंद्रमा पानी, ऑपोजिट हो गया, एक आग है और दूसरा पानी। दूसरी बात, एक औरत माँ और एक खूंखार, या यूं कहें कि एक फाइटर, लड़ाकू, हौसले वाला, कर्ज वाला इंसान। अब किसी ने लड़ाई करने जाना है और उसकी माँ उसको वचनबद्ध कर ले, यहाँ फॉर एग्ज़ाम्पल कि हमारे पड़ोस में एक बदमाश था, तो उसके घर पे जब कुछ लोग उसको मारने पीटने आए तो उसकी माँ ने उसको कमरे में बंद कर दिया और वो कमरे में और ज़रा गुस्सा होकर उसने क्या किया कि टक्करें मारने लगा अपने दीवारों में, मुक्के मारने लगा और अपना हाथ तोड़वा के बैठ गया। जो बंदे उसको कुछ करने आए थे या उससे बात करने आए थे वो तो कुछ कर नहीं पाए, पर उस बंदे की बेवकूफ़ी देखे कि खुद अपने आप को उसने डैमेज कर लिया, अपना हाथ तोड़वा के बैठ गया। तो माँ एक, जैसे माँ ने उसको बाधित कर लिया, तो यहाँ पर एक माँ के घर आकर चंद्रमा, सॉरी चंद्रमा के घर आकर मंगल एक तरह से अनकंफर्टेबल फील करता है, क्योंकि वो अपनी पावर्स डेमोन्स्ट्रेट नहीं कर पाता, यानी कि अपनी प्रतिभा, अपना बल। अब घर में बैठा बंदा किसके साथ युद्ध करेगा? किसी को कमरे में बंद कर दो, किसके साथ युद्ध करेगा? युद्ध कौशल के लिए उसको जंग में जाना पड़ेगा। एक सेना अगर आराम से बैठी है, मान लें कि हमारे इंडिया की जो सेना है या सेनापति है वो आराम से बैठा है, कोई कोई लड़ाई झगड़ा नहीं हो रहा या लड़ाई हो रही है बॉर्डर पर और उस सैनिक को नहीं भेजा गया जिसमें कुशलता बहुत है, तो वो घर में बैठा, अपने घर में बैठा छुट्टियों पे गया या बेस कैंप में बैठा क्या करेगा? कुछ भी नहीं करेगा, परेशानी होगा। तो यही स्वभाव मंगल का होता है। यहाँ पर आकर मंगल नीच का हो जाता है, क्योंकि मंगल एक सेनापति है जो जंग के मैदान में उतरना चाहता है और अपने जो अपना कौशल है, जो अपने फाइट का, करज का, अपनी हिम्मत का, हौसले का, अपनी शक्ति का कौशल दिखाना चाहता है, तो वो यहाँ पर आकर दिखा नहीं पाता और नीच का हो जाता है। तो ऐसे जातक, वैसे भी चौथा घर क्या है? दिल।
आम कहावत है ना कि दिल कमज़ोर होता है, और आम कहावत है जो फिल्मों में या वैसे आम ज़िंदगी में बोली जाती है, तुम में जिगर है या जिगरा है तो बाहर आकर बात कर मेरे से, घर में क्या छुपा है या माँ के आंचल में क्या छुप के बैठा है। तो दोस्तों इन बातों से समझ लगती है कि मंगल यहाँ पर जो है वो किसी न किसी तरह से नीच हो जाता है। और ऐसा जातक, क्योंकि चंद्रमा दिल भी है, तो दिल में उसके एक छाती में उसके एक जलन सी रहती है, जेलस रहती है, गुस्सा रहता है, द्वेष रहता है, और या तो दूसरों को डैमेज करता है या खुद अपने आप को डैमेज कर लेता है किसी न किसी तरह से। तो ऐसा जातक जो होता है गुस्से वाला, छोटी छोटी बात पे गुस्से होने वाला, इरिटेट होने वाला, इस तरह का ये जातक होता है। आगे कहते हैं ठंडा उस्तम ही वो होगा आठ तीजे जब Chandra हो। तो दोस्तों तीसरा घर भी मंगल का है और आठवां घर भी मंगल का है। तो अगर वहाँ पर चंद्रमा आ जाएगा तो किसी न किसी तरह से उसकी जो गर्मी है, जो उसकी तपिश जो है, उसको कंट्रोल कर लेगा। तो ठंडा उस्तम ही होगा आठ तीजे जब Chandra हो। तो चंद्रमा अगर तीसरे और आठवें में है इस कंडीशन में, जब मंगल खाना नंबर चार में है, तो किसी न किसी प्रकार से उसका प्रभाव जो होगा वो कम हो जाएगा या ठंडा हो जाएगा। आगे पंडित जी कहते हैं दुश्मन इसके चौथे तीजे या अगर आठवें ही आवे, आग से जलता चौथे मंगल तेल मिट्टी का ही पावे। तो दोस्तों आपको बताया है कि तीसरा और आठवां घर जो है मंगल का है, तीसरा घर बुध का नहीं है, बुध की ज़मीन है सिर्फ। तो तीसरा घर जो है वो मंगल का माना जाता है। लाल किताब में बहुत से लोगों में भ्रांतियां हैं कि तीसरा घर बुध और बुध का है, तो तीसरा घर जो है वो मंगल का है और आठवां घर भी मंगल का है। तो यहाँ पर पंडित जी ने ये कहा है कि दुश्मन जब इसके चौथे तीजे आए तो दुश्मन क्या है, बुध और केतु। तो अगर बुध और केतु, दोस्तों तीसरे में केतु नीच है, तीसरा घर पराक्रम का घर है और आठवां घर मृत्यु का घर है, वहाँ पर राहु की उच्च की एनर्जी है जो के मंगल और शनि के मिलने से बनती है, शनि का हेडक्वार्टर कहा जाता है उसे। तो दुश्मन इसके चौथे तीजे या अगर आठवें ही आवे तो आठवें में आपको पता है कि बुध अच्छा नहीं माना जाता, तीसरे में भी बुध, बुध अच्छा नहीं माना जाता। जब बुध का चैप्टर करेंगे तो उसको उसमें बताएंगे। केतु भी आठ में अच्छा नहीं माना जाता और केतु तीन में भी अच्छा नहीं माना जाता। तो वैसे भी यहाँ पर इस घरों में आएंगे तो परेशानी ही होगी, क्योंकि आठवां घर जो है चौथे घर की बुनियाद भी है। अगर इससे पांच घर आगे चलें तो पाँच और नौ जैसे कि बुनियाद होता है, जैसे पिछले वीडियोस में हमने बताया होगा, जो नहीं जिनको पता, जो इस ये वीडियो देख रहे हैं, तो आठवां घर यहाँ पर बुनियाद भी होती है। तो दुश्मन इसके चौथे तीजे या अगर आठवें आवे, आग से जलता चौथे मंगल तेल मिट्टी का ही पावे।
तो दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया है कि पांचवा घर जो है वो चौथे घर की बुनियाद है। तो यहाँ पर बैठा Mangal हमेशा ही, क्योंकि आठवां घर क्या है? जलना, जलाना, तबाह कर देना, डिस्ट्रॉय, डिस्ट्रक्शन। मौत क्या है? डिस्ट्रक्शन। किसी चीज़ का ख़त्म हो जाना क्या है? डिस्ट्रक्शन। जल जाना क्या है? डिस्ट्रक्शन। तो उसकी बुनियाद है। तो यहाँ पर बैठे Mangal की बुनियाद ही क्या हो गई? खुद उसका अपना घर, जो कि डिस्ट्रक्शन का कारक है। और पर वो डिस्ट्रक्शन कहाँ पर होगी? वो उसके खुद के अंदर, क्योंकि वो कहीं कहीं पर और बैठा ही नहीं हुआ फोर्थ House में। तो ऐसे जातक का जो होता है वो ऐसा जातक दिल जला होता है। और अगर Budh और केतु भी आकर यहाँ पर काम ख़राब कर दें तो आग में तेल डा, डालने वाली बात हो जाती है। अब तेल मिट्टी का क्यों कहा गया दोस्तों? जो मिट्टी का तेल है ये निकलता तो पेट्रोलियम से ही है, जो कि ज़मीन से निकलता है। जैसे कि तेल के कुएं हैं अरब में, ज़मीन के अंदर पानी के कुएं कम हैं, तेल के कुएं ज़्यादा हैं। तो मिट्टी से निकलता है, पेट्रोल से निकलता है मिट्टी का तेल, केरोसिन ऑयल। और ये क्लियर होता है या हल्का सा पीले रंग का होता है, नीला रंग तो इसमें ऐड किया गया ताकि पहचाना जा सके इसको। ये जैसे पानी से शॉर्ट में होता है उसी रंग का या हल्का पीले रंग का होता है, जैसे जैसे आ, कि यूरिन यूरिन टाइप का। तो तेल मिट्टी का ही पावें, यानी कि तेल मिट्टी का पावें। तो दोस्तों जो भी तेल मिट्टी का या कोई भी चीज़ हम कहें, कोई भी ऑयल, खासकर कोई भी वो चीज़ जो जले और ईंधन का काम करे, फ्यूल का काम करे, वो Mangal और शनि के साथ रिलेट करती है, जो, जो कि आठवां घर है। तो यहाँ पर यानी कि यहाँ पर बैठे Mangal को फ्यूल अप कौन करेगा? आठवां घर। अब यहाँ पर Budh और केतु आ जाएंगे तो वो और ज़्यादा काम खराब करेंगे, तीसरे को भी लिया गया है। तो ये एक पंडित जी ने कहने की कोशिश की है इन पंक्तियों में। आगे पंडित जी कहते हैं, रवि गुरु जो तीन आठ चौथे या कि नौवें बैठा हो, यानी कि अगर रवि मीन्स Surya और बृहस्पति अगर खाना नंबर तीन में आ जाएं या खाना नंबर आठ में आ जाएं या खाना नंबर चार जहाँ की Mangal खुद बैठा है, या खाना नंबर नाइन्थ में आ जाएं, ये लास्ट क्लॉज है। तो पहली मेन इंपॉर्टेंट क्लॉज कौन सी है? सबसे बढ़िया है तीन में, उसके बाद है आठ में या Mangal के साथ में, या लास्ट क्लोज क्या है कि खाना नंबर नौ में, कि option first option, second option, third option. Lal Kitab एक सॉफ्टवेयर की तरह है, इसीलिए इसको समझना मुश्किल है। इफ इफ एल्स स्टेटमेंट है, क्लॉजेस है, सॉफ्टवेयर है, ये चार्ट है एक तरह का। तो रवि गुरु जब आ जाएं तो क्या होगा? जहर के बदले दूध पिलाता। तो इस कंडीशन में अब जो Mangal होगा खाना नंबर चार में, यानी कि अब इतना नुकसान नहीं करेगा।
अब मंगल बद तो नहीं होगा पर फिर भी मंगलीक ज़रूर होगा, यानी कि जहाँ पर पूरा ही जहरी था, मंगल बद था, अगर ख़राब हो रहा हो Kundli में, तो अब इस कंडीशन में ऐसा जातक सिर्फ मंगलिक होगा और मंगल बद नहीं होगा। किसी न किसी तरह से उसकी जो प्रॉब्लम होगी सिर्फ उसकी गृहस्थी तक ही रहेगी या उसकी खुद तक रहेगी, वो दूसरों के लिए इतना हानिकारक नहीं होगा। ऐसे जातक दूसरों के साथ मिलने में बहुत अच्छा मेलजोल रखेंगे, पर अंदर से उसके मन में एक जेलस होगी, एक एक उसके मन में एक टीस होगी कि यार इसके पास सब कुछ है या इसके पास ये है मेरे पास नहीं। पर दिखावा वो यही करेंगे कि आओ हाँ जी कैसे हो आप, ये लो दूध पियो, पर अंदर से जो जहर होगा वो जैसे सांप का जहर अंदर होता है, उगलेंगे नहीं पर उनके अंदर तो वो चीज़ रहेगी ही रहेगी। मित्रों आगे ब्रीफ समरी में पंडित जी ने जो लिखी है लाइन से पूरा पैराग्राफ लिखा है, काफ़ी बड़ा लिखा है। मंगल की चीज़ें खांड शहद वगैरह से कोयला हो जाएगा, यानी कि जितना ज़्यादा ऐसा बंदा मंगल की चीज़ों को इस्तेमाल करेगा, यानी कि मीठा खाने का शौकीन होगा, शहद खाने का शौकीन होगा, मिठाई खाने का शौकीन होगा, उतना ही इसके लिए बर्बादी के चांसेस बनते जाएंगे। कोयला हो जाए, कोयला किस काम आता है? आग जलाने के। और क्या है, कुछ लोग राहु की आशियाँ मानते हैं, कुछ लोग शनि की आशियाँ मानते हैं। तो हमारे चैप्टर से आगे हम जो वीडियोस बना रहे हैं तो उसमें आशियाँ क्लियर करनी कर रहे हैं। फिलहाल इसको ये समझने की ज़रूरत है कि यहाँ पर एट द एंड खाना नंबर आठ की फ्यूल अप करने की कोशिश करेगा। आगे पंडित जी ने कहा, खुद मियाँ फसीहत मगर औरों को नसीहत करने वाला लेक्चरार होगा। यानी कि ऐसा जातक खुद तो सब बुरे काम करने वाला होगा, करके देखे होंगे और करता भी रहता होगा, और दूसरों को नसीहत देगा कि यार तुम ये गलत कर रहे हो, ऐसा नहीं करना चाहिए तुम्हें। बड़ी बड़ी बातें करने वाला होगा। मंगल चार बहुत बड़ी बड़ी बातें करेगा, बड़ा प्रभावित करेगा आपको पहली बार मिलने में। दूसरी बार मिलेंगे आपको लगेगा यार ये तो बंदा ही कुछ खास नहीं है, बड़ी बड़ी बातें की है तो काम इसके बड़े छोटे। तो जितना ज़्यादा आप उसके साथ मिलते गुलते जाएंगे आपको पता चलता जाएगा कि ये बंदे में वो क्वालिटीज़ नहीं है जो पहली बार मिलने में दिखी थी। आगे पंडित जी कहते हैं, गले में कटे हुए सिरों का हार डालने में आंख का मालिक शिवजी, अज़ल का फरिश्ता नाम नामी, हाथ पर शमशान या कब्रिस्तान को भी जलाने वाली आग उठाए फिरता होगा और अपनी किस्मत के असर में भी तंगस्त सूखी छड़ी होगा। यानी कि ऐसा इंसान मंगल चार अगर ख़राब हो जाए, ध्यान रखिएगा हर किसी के लिए नहीं है ये जो बात कर रहे हैं, वर्स के सिनेरियो की कर रहे हैं। अगर ऐसा मंगल ख़राब हो गया तो ऐसा जातक गृहस्थ से भी तंग होगा, और कई बार ऐसे जातक तंत्र मंत्र, क्योंकि आठवां घर बुनियाद है अघोरी साधुओं के साथ, और ऐसा जातक मोस्टली आउट ऑफ रिलीजन तंत्र मंत्र, यानी कि अगर हिंदू हो तो मुसलमानी इल्म, अगर मुस्लिम हो तो हिंदू इल्म या क्रिश्चियन इल्म, तो उस स्टेट में जानने की कोशिश करता है, खासकर किसको कि क्योंकि मंगलबद क्या है, भूत प्रेत तंत्र जो है और अघोरी साधु, ये चीज़ें जो मृत्यु के जो पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ हैं जिनको हम कहें। अगर हो सकता है कि अगर वो हिंदू हो तो ज़रूरी नहीं मुस्लिम तंत्र को में जाए, मुस्लिम इल्म में जाए, वो हो सकता है कि पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ की फ़िल्में देखना पसंद करता हो। ज़रूरी नहीं कि वो करे, हर क्लोज लगता नहीं है, उसको समझना है कि कुछ ना कुछ उसका इफेक्ट किसी ना किसी तरह ज़रूर आता है दोस्तों। ये नहीं कि अगर मैंने कह दिया कि वो तंत्र मंत्र करता होगा तो Mangal चार वाला आपके नोन में जो भी है तो आप सोच ले कि थोड़ी सी कॉमन सेंस भी लगानी पड़ती है। तो इसीलिए ये स्टडी डीप स्टडी है, तो हमें देखना पड़ेगा कि क्या प्रभाव कैसे आ रहे हैं। तो पंडित जी ने कहा है कि ऐसा जातक, आँख की बात की है तो दोस्तों यहाँ पर पंडित जी ने ये समझाने की कोशिश की है। अगर दूसरे बुक्स पढ़ेंगे तो उसमें बताया है कि मंगल बद की निशानी क्या होती है कि ऐसा जातक जो होगा वो आंखों से दूसरों को, मीन्स कि उसकी आंखों में एक ऐसी रोशनी होगी जो आपको नज़र लगा देगी या आपके लिए बुरा सोचेगी या आपको देखने में लग जाएगा यार ये अच्छी तरह देख नहीं रहा, इसकी दृष्टि जो है वो मेरे को अच्छी नहीं लग रही, या ये जब देखता है मेरे को मैं अनकंफर्टेबल फील करता हूँ। मोस्टली ऐसी बातें होती। तो मंगल पद वाला इंसान, या Mangal चार अब बात कर रही हैं तो Mangal चार पे रहें, तो Mangal चार वाला इंसान अगर उसमें ये चीज़ें हुई कि वो हर किसी को घूर के देखता है या वो किसी को देखता है तो एक टुक देखता रहता है, मीन्स कि उसको देख रहा होता है और उसके दिमाग में नेगेटिव चीज़ें चल रही होती है, वो उसको और अपने आप को कंपेयर कर रहा होता है या लानते डाल रहा होता है उस पर। तो ऐसी कंडीशन में ये बंदा ऐसा भी हो सकता है, यानी कि दूसरों के लिए बुरा करने वाला, रिवेंजफुल नेचर का। ये ज़रूरी नहीं कि शमशान या कब्रिस्तान को भी जलाने वाली आग वो हाथ में उठाए फिरता हो। तो इट डजेंट मीन्स कि ये एग्जाम्पल है, ये एक तरीका है बताने का कि ऐसा जातक जो होगा वेंजफुल नेचर का होगा, रिवेंजफुल नेचर का होगा, एरोगेंट होगा, उसमें ये होगा कि मैं ही मैं हूँ, बाकी सब तो फना है, खाक हैं, मेरे से अच्छा मेरे से बेहतर कोई भी नहीं है। और यही मंगल बद की कुछ निशानियाँ होती हैं। आगे पंडित जी ने कहा मंगल बद व मंगलिक के दोनों हिस्सों में फ़र्क की बजाय दोनों ही का बुरा असर साथ होगा, यानी कि अब कोई खास फ़र्क नहीं होगा, मंगल बद भी होगा और मंगलिक का भी असर साथ होगा। माँ नानी सास जनानी औरत पर मौत तक का सबब होगा।
दोस्तों, जो देखा गया है मंगल चार यानी कि चौथा घर माँ का है और यहाँ से दृष्टि सेवन्थ House पे भी जाती है जो कि औरत का घर है। तो ऐसे जातक के घर में माँ को भी कष्ट रहता है और नानी को भी कष्ट रहता है, सास सासू माँ को भी कष्ट रहता है और जनानी को भी कष्ट रहता है। तो पंडित जी ने ये बताने की कोशिश की है कि ऐसे घर में अगर मंगलबद बहुत ख़राब हो जाए तो स्त्रियों पर संकट आते रहते हैं, स्त्रियों पर कष्ट रहता है। कई बार ऐसे घर में देखा गया है कि स्त्रियां मंगल सुहाग सुहाग का कारक भी है, तो स्त्रियां बहुत जल्दी बेवा हो जाती हैं, यानी कि इनके इनकी माँ का जो होगा वो विडो होगी या जल्दी विडो हो जाएगी। तो ये भी कंडीशन, या जो सासू माँ होगी या नानी घर में बहुत बूढ़ी औरत जो है वो विडो होगी, तो ये भी चीज़ें देखने को मिलती हैं। मंगल बद या मंगलीक सिर्फ उसके टेवे में होगा जिसके ख़ानदान में उससे पहले बुजुर्गों में एक दो पुश्त कोई शख्स पूरा बृहस्पति ब्रह्म ज्ञानी ब्रह्मगुरु खालिस सोना या शहाना हालत हो चुका हो, यानी उम्दा तख्त और गुलजार बन चुका हो जिसे ये पूरा ग्रह बर्बाद कर सके। तो दोस्तों, पंडित जी ने यहाँ पर यह समझाने की कोशिश की है कि देखें, जैसा कि मैं कई बार कहता हूँ कि हमारे कर्म ये नहीं कि हम तक ही सीमित है, हमारे कर्मों का असर हमारी आने वाले कुल पर भी पड़ता है। इसीलिए कुल देवता, जठेरे, पितरों का लोग श्राद्ध तर्पण, उनके पूजा अर्चना करते हैं दोस्तों। तो हम जो कर्म कर रहे हैं ये नहीं कि हमारे साथ ही चले जाएंगे, उनका इफ़ेक्ट हमारे आने वाले बच्चों पर और आगे उनके बच्चों पर भी रहेगा। तो पंडित जी ने ये समझाने की कोशिश की है कि यहाँ पर अगर मंगल खराब हो और मंगल बद उस जातक की Kundli में ऐसा मंगल आता है जो जिनके बाप दादा बड़े अमीर बड़े रईस रहे हों, और कई बार ऐसे जातक कुछ गलत काम भी कर जाते हैं, तो ऐसा मंगल बद उसी खानदान में आएगा जिस खानदान में पहले बहुत अमीर हो, बड़ी अमीरी देखी हो, और ऐसा जातक देखा गया है कि मंगल चार वाला सब कुछ फना कर देता है, मिट्टी कर देता है, यानी कि पुश्तों यानी कि पुरखों की बनाई धन दौलत सोना मिट्टी के तेल के भाव बेच देता है, जला देता है, ख़त्म कर देता है, फना कर देता है, डिस्ट्रॉय कर देता है मान सम्मान को, इज्जत को। इसीलिए शायद मंगल चार वाले पैदा होते हैं। तो इसी के साथ दोस्तों मंगल चार समाप्ति की ओर। आपको ये वीडियो कैसा लगा लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद। कर भला हो भला अंत भले का भला। तो मित्रों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करें ताकि इस वीडियो से किसी का, इस ज्ञान से किसी का भला हो सके, क्योंकि लाल किताब मोस्टली ज़्यादातर प्रिकॉशंस प्रिवेंशंस पर है, तो ये वीडियो की जानकारी किसी के लिए सहायक हो सके। धन्यवाद।